आज की क्लास में वाक्य बनाने का शानदार तरीका सीखेंगे, शानदार तरीका जानेंगे। हमें समझना होगा कि हम अंग्रेजी नहीं बोल पाते क्योंकि हमारे पास वाक्य बनाने के लिए जो सही साधन है वो मौजूद नहीं होते, या हम सीख नहीं रहे होते, या तो हमने सीखा है फिर भूल गए हैं, कुछ सीखा है कुछ बाकी है, और तरह तरह की प्रॉब्लम्स हमारे पास होती हैं। इसी के वजह से हम लोग वाक्य नहीं बना पाते हैं और रिजल्ट ये होता है कि अंग्रेजी बोलने में बहुत समस्या आती है। तो आज की क्लास में मैं आपको किसी भी प्रेजेंट के वाक्य, प्रेजेंट का वाक्य मतलब वर्तमान काल में अगर आप कोई भी वाक्य बोल रहे हैं, उस वाक्य को अगर आपको Future में बोलना हो तो कैसे बोलेंगे, यानी कि भविष्य काल में अगर बोलना हो तो उस वाक्य को कैसे बोलेंगे, यानी कि प्रेजेंट से Future में वाक्य को कन्वर्ट करना सिखाऊंगी। जैसा कि इसके पहले मैं आपको प्रेजेंट के वाक्यों को पास्ट में कन्वर्ट करना सिखा चुकी हूँ, उसकी क्लास ऑलरेडी करा रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाइए देखिए। नहीं मिलता तो टेलीग्राम में, नहीं तो व्हाट्सएप पर कहीं पर भी ये वाली, इसके पहले वाली क्लास मंगा लीजिएगा। तो वो वाली क्लास थी प्रेजेंट को पास्ट में बदलने वाली, आज वाली क्लास है प्रेजेंट को Future में बदलने वाली। तो आपकी समस्या का समाधान बिल्कुल आपके सामने। चलिए क्लास को शुरू करते हैं, समझते हैं कि प्रेजेंट और Future में जब आप वाक्य को बदलते हैं तो क्या फर्क आता है, क्या डिफरेंस आ जाता है। तो सबसे पहले प्रेजेंट वाले वाक्य को समझ लेंगे कि भाई ऐसा ही बोलते हैं ना, बिल्कुल ऐसा बोलते हैं, और अब इसको Future में बदलेंगे तो क्या बदलाव आ जाएगा। सबसे पहला वाक्य है हमारे पास, मैं एक शिक्षक हूँ। अब यहाँ पर हूँ लगा हुआ है तो आपको ये बात साफ है कि ये प्रेजेंट वाला वाक्य है। मैं एक शिक्षक हूँ, I am a teacher, I am a teacher. अब इसी वाक्य को ही हिंदी वाले वाक्य पे फोकस करिएगा फिलहाल। अब मैं एक शिक्षक हूँ, इस वाक्य को अगर आपको Future में बोलना होता, यानी कि आपको इसको भविष्य काल में बोलना होता, तो आप इसको कैसे बोलते? मैं एक शिक्षक बनूंगा, मैं एक शिक्षक बनूंगा, यही बोलते हैं ना। भविष्य में क्या बोलते हैं? मैं ये करूंगा, मैं यहाँ जाऊंगा, मैं ये कर रहा हूंगा, इस तरीके की बात करते हैं Future में, ठीक है। मैं एक शिक्षक हूं, ये वाक्य अगर भविष्य के लिए बोलना चाहते हैं तो क्या कहेंगे कि मैं एक शिक्षक बनूंगा, I am a teacher हो जाएगा, I will be a teacher. क्या हो जाएगा? I will be a teacher. तो एम में बदलाव हुआ, एम जो है वो बन गया will be. क्या बन गया? Will be बन गया।
और यहाँ पर ये वाक्य जैसे ही एम will be में बदला, ये वाक्य पूरा का पूरा प्रेजेंट से Future में बदल डाला हमने, है ना। इसके लिए आपको इसका स्ट्रक्चर जानना जरूरी है। सब बेहतरीन स्ट्रक्चर है और बहुत ही आसान है। स्ट्रक्चर है प्रेजेंट वाले वाक्य का I am plus noun. यहाँ पर क्या हुआ, आई दिख गया, एम दिख गया, ये नाउन हो गया, I am plus noun. इसका अगर Future में कन्वर्ट करेंगे तो आपको एम के जगह पे will be करना है, I will be plus noun, I plus will be plus noun. ये बहुत ही छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा स्ट्रक्चर अगर आप याद रखेंगे, आप किसी भी वाक्य को Future में बदलने के काबिल हो जाएंगे। प्रेजेंट वाले वाक्य को Future में बदलने के काबिल हो जाएंगे। अच्छा, आपको अगर पास्ट वाले वाक्य को Future में कैसे बदले अगर ये चाहिए तो कमेंट करके मुझे बताइए, तो आगे वाली क्लास जो है वो पास्ट वाले वाक्यों को Future में कैसे बदलें इसके ऊपर लाऊंगी। करेक्ट। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं, अगले टाइप के वाक्य की बात करते हैं, क्योंकि भाई हर वाक्य आई और मैं मेरा ऐसा नहीं होता, हम वैरायटीज के वाक्य बोलते हैं। खासकर जब आप रोजमर्रा की लाइफ में वार्तालाप की बात करें तो बहुत तरह के वाक्य बोलते हैं। बताइए, जब से क्लास शुरू हुई है तब से मैंने कितने सारे वाक्य बोल डाले, बोले ना। इसी तरीके से हम लोग हर तरीके के वाक्यों को कवर करेंगे। अगला वाक्य है वह एक डॉक्टर है, वह एक डॉक्टर है। तो यहां पर है दिख रहा है, तो हिंदी में तो भाई साफ हो गया, ये वर्तमान का वाक्य है, प्रेजेंट टेंस का वाक्य है। अब इसको, इसकी अंग्रेजी क्या हो जाएगी, he is a doctor. क्या हो जाएगी, he is a doctor. इसको अगर वह एक डॉक्टर है, इसको Future में बोलते तो क्या बोलते बताइए जल्दी, खुद सोचिए क्या बोलते हैं। वह एक डॉक्टर बनेगा। अभी English भूल जाइए, कुछ समय के लिए English को भी भूल जाइए, बस जो मैं कह रही हूं उसको फोकस करिए। वह एक डॉक्टर है, मैं बोलूं आपको इस वाक्य को, चलिए भाई बताइए, इसी वाक्य को Future में बदलिए हिंदी में, क्या बोलेंगे? वह एक डॉक्टर बनेगा, वह एक डॉक्टर बनेगा। तो बनेगा, यहां पर लास्ट में क्या दिखा हमें, बनेगा, गा आपको दिख रहा है लास्ट में, तो इससे समझ जाइए कि Future का वाक्य है। तो हमने अंग्रेजी में बनाया वह एक डॉक्टर है, he is a doctor. Future में कन्वर्ट करेंगे तो he will be a doctor हो जाएगा। बहुत आसान है। यहाँ पर इज जो है वो will be में कन्वर्ट हो जाएगा, और इसी के साथ इस एक बदलाव के साथ ये जो ऊपर वाला वाक्य है हमारा, जो कि अभी तक प्रेजेंट में था, ये Future में बदल जाएगा। आ गई बात समझ में? तो चलिए भाई इसी बात पर स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं Priti mam और आप देख रहे हैं BE BANKER spoken English class. तो जो लोग भी इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, नए हैं, हमारे गेस्ट हैं भाई, आपको बता दूं, सबसे आसान तरीके से अंग्रेजी अगर आप बोलना सीखना चाहते हैं तो आपको सिर्फ एक काम करना होगा, वो है जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई क्लास कराऊं आपको पता चल जाए और आप अपनी अटेंडेंस लगाने के लिए यहाँ पर पहुंच जाए। बता दूं, क्लासेस हर रोज आती है विदाउट फेल, तो आपकी जो पढ़ाई है वो रोज चलेगी, बिल्कुल समय पर क्लास लगाने के लिए आ जाइएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। और अभी जो हमने वाक्य को किया जो कि था वह एक डॉक्टर है, ही इज अ डॉक्टर, वह एक डॉक्टर बनेगा, he will be a doctor, इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सबसे पहली चीज, आप जब भी वाक्य बनाते हैं ही से, शी से, इट से या किसी भी नाम से, इन सब के लिए स्ट्रक्चर जो है वो सेम रह जाएगा जब हम लोग ये अभी जो काम कर रहे हैं चेंजिंग वाला वो कर रहे हो, ठीक है। तो आपको पता है कि ही के साथ, शी के साथ, इट के साथ और किसी भी नाम के साथ इज जो है वो लगता है। तो स्ट्रक्चर हो जाएगा ही, शी, इट, नेम, चारों में से जो भी रहे वाक्य में उसके साथ इज और नाउन। ये प्रेजेंट वाले वाक्य की बात हो गई। फ्यूचर वाले वाक्य को क्या करेंगे भाई, कुछ नहीं करना है, ही, शी, इट, नेम अपनी जगह पर रहेगा, इज जो है वो will be बन जाएगा और नाउन अपनी जगह पर कायम रहेगा, और इसी के साथ ये पूरा का पूरा वाक्य फ्यूचर में बदल जाएगा, फ्यूचर वाले वाक्य में बदल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, अलग टाइप के वाक्य की बात करते हैं। वे एक, वे शिक्षक हैं, वे शिक्षक हैं, they are teachers, they are teachers, वे शिक्षक हैं, प्रेजेंट का वाक्य। फ्यूचर में बदलिए, चलिए, वे शिक्षक बनेंगे, वे शिक्षक बनेंगे, तो वे शिक्षक हैं, दे आर टीचर्स, वे शिक्षक बनेंगे। एक शब्द की हेरा फेरी, आर बन जाएगा will be, they will be teachers, वे शिक्षक बनेंगे, दे will be teachers, और इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा यू वी दे, तीनों में से कोई भी हो उनके साथ आर लगता है, ये आपको पता है, तो are plus noun, you we they, उन इनमें से कोई भी हो, इसको जब फ्यूचर में कन्वर्ट करेंगे तो will be लगेगा, जो कि सबके साथ लगता है, will be plus noun. समझ में आ गई बात, एकदम क्लियर हो गई। बढ़ते हैं आगे। मेरे पास एक कार है, ये एक अलग तरीके का हमने टाइप का वाक्य लिया। देखिए हमारा टारगेट है कि जितने भी प्रेजेंट टेंस के वाक्य हम लोग बोलते हैं उन सबको, जितने भी टाइप के वाक्य बोलते हैं, जितने भी वाक्य मतलब आप तो और बोलते होंगे, मैं कुछ और बोलती होंगी, है ना, वैसा नहीं, जितने भी टाइप के प्रेजेंट टेंस के वाक्य हम लोग बोलते हैं उन सबको सबको हमने क्या करना है, फ्यूचर में कन्वर्ट करना सीख लेना है, भविष्य काल में कन्वर्ट करना सीख लेना है। पहला टाइप हमने कवर कर लिया। अगला टाइप, मेरे पास एक कार है, मेरे पास एक कार है। वाक्य समझने में देर तो नहीं हुई कि ये प्रेजेंट टेंस का वाक्य है। इसका फ्यूचर बनाएंगे तो क्या कहेंगे, मेरे पास एक कार होगी, मेरे पास एक गाड़ी होगी, एक एक दोस्त है जो कह रहा है मेरे पास कार है, दूसरा दोस्त कह रहा है मेरे पास कार होगी। एक प्रेजेंट में बात कर रहा है, एक फ्यूचर में बात कर रहा है। चलिए कन्वर्ट करते हैं इसको। मेरे पास एक कार है, I have a car, I have a car. मेरे पास एक कार है, I have a car. मेरे पास एक कार होगी, I will have a car, I will have a car. बस एक नए शब्द की एंट्री और पूरा का पूरा वाक्य फ्यूचर में कन्वर्टेड। स्ट्रक्चर देख लीजिए, I you we they have plus noun, present वाला structure. I you we they will have plus noun, future वाला स्ट्रक्चर। चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके पास एक मोबाइल है, उसके पास एक मोबाइल है, he has a mobile, he has a mobile. उसके पास एक मोबाइल है, ही हैज अ मोबाइल। बदलते हैं फ्यूचर में, उसके पास एक मोबाइल होगा, उसके पास एक मोबाइल होगा, he will have a mobile, he will have a mobile. देखिए हैज जब बदलता है फ्यूचर में तो will have ही बन जाता है, will has नहीं बनता है, एग्जिस्टेंस नहीं है इस चीज का। अगर आप करते हैं तो ये गलत है। आपको हैज के जगह पर भी जब आप वाक्य को फ्यूचर में बदलें तो will have का ही प्रयोग करना है। हैज जो है वो फ्यूचर में वर्जित है, ठीक है। तो हैज जो है वो will have में ही बदलेगा। स्ट्रक्चर देख लेते हैं, he she it name has plus noun, वर्तमान में, प्रेजेंट में है ना। He she it name will have plus noun future में, यानी कि भविष्य काल में। अगला है मैं खाने वाला हूं, अगला टाइप हमारे वाक्य का, मैं खाने वाला हूं, I am about to eat. मैं खाने वाला हूं, I am about to eat. अब ये वाक्य पढ़ के एकदम साफ है कि मैं खाने वाला हूं। किसी का फोन आता है, भाई क्या कर रहे हो, नहीं मैं खाने वाला हूं, right. I am about to eat. इसका फ्यूचर क्या होगा, मैं खाने वाला हूंगा, मैं खाने वाला हूंगा। स्ट्रक्चर हो जाएगा क्या, वो आगे बताती हूं, अभी देख लीजिए। Am about to will be about to में कन्वर्ट हो जाएगा, I will be about to eat, I will be about to eat. Structure देख लीजिए क्या हो जाएगा, I plus am about to V one plus other words. ये फ्यूचर में कैसे बदलेंगे, सब सेम रहेगा, बस एम अबाउट टू कन्वर्ट हो जाएगा will be about to में। I will be about to eat, I will be about to V one plus other words, correct. अगला, वह खाने वाला है, he is about to eat. वह खाने वाला है, he is about to eat, correct. यहां तक समझ में आ गया। वह खाने वाला होगा, ये इस वाक्य का क्या होगा, फ्यूचर होगा। क्या हो जाएगा, he will be about to eat, he will be about to eat. आप एक चीज नोटिस कर रहे हैं कि हम बहुत बड़ा बदलाव नहीं कर रहे हैं। हमने इज के साथ अबाउट टू का इस्तेमाल किया था प्रेजेंट में, फ्यूचर में will be के साथ अबाउट टू का इस्तेमाल कर रहे हैं। दैट इज इट, इतना ही बदलाव है। तो सोचिए कितना आसान है ये और आपको कितना भारी लगता है। आज के बाद लगेगा क्या? बिल्कुल नहीं लगेगा। चलिए स्ट्रक्चर बताती हूँ। He she it name is about to V one plus other words. Future में बदलेंगे सेम रहेगा सब कुछ, इज अबाउट टू बन जाएगा will be about to, और ये हो गया बस he she it names will be plus V one, will be about to plus V one plus other words. बढ़ते हैं आगे। वे जाने वाले हैं, वे जाने वाले हैं, they are about to go, they are about to go. अगर फ्यूचर करेंगे वे जाने वाले होंगे, वे जाने वाले होंगे, they will be about to go, they will be about to go. क्या बदला? आर अबाउट टू का यूज अब बदल के will be about to के साथ लग गया, ठीक है, will be लग गया अबाउट टू के साथ। You we they are about to V one plus other words, ये हो गया प्रेजेंट वाला, इसको हमने बदला आर अबाउट टू को will be about to में बदल दिया, और ये सेम, बाकी सब सेम है, you we they will be about to plus V one plus other words, और ये बन गया वाक्य क्या, फ्यूचर में बन गया है ना। चलिए, मैं यह करता हूं, कोई काम आप कर रहे हैं तो कहते हैं ना मैं यह करता हूं, आई डू इट, ये प्रेजेंट का बात है, प्रेजेंट की बात हो रही है, मैं ये करता हूं, ये प्रेजेंट की बात हो रही है, आई डू इट। इसका फ्यूचर अगर होगा तो क्या होगा, मैं ये करूंगा, मैं ये करूंगा, I will do it, I will do it. क्या एंट-, किसकी एंट्री हो गई, विल की एंट्री हो गई। जैसे ही विल की एंट्री हुई डू के साथ, ये पूरा का पूरा वाक्य बदल गया फ्यूचर में। स्ट्रक्चर हो गया I you we they plus do plus other words. Future में बदलेंगे तो I you we they will do plus other words. Correct, आ गई बात समझ में? समझ में आ रही है ना बात? ठीक है, बढ़िया लग रहा है, समझ में आ रही है बात, प्रेजेंट से फ्यूचर में बदल पा रहे हैं, सब कुछ आराम से हो रहा है। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। क्लास को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप टेंसेस में आपको समस्या होती है, आपको लगता है टेंसेस पढ़ना भाई बहुत माथामारी का काम है, ये तो बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है, तो आपके पास टेंसेस की फुल कॉन्सेप्ट ई बुक जरूर होनी चाहिए, साथ में इसकी कोर्स के लिंक भी जरूर होने चाहिए। ये दोनों चीजें आप अगर देख लेते हैं और उसको एक साथ मन को अपने एकाग्रित करके पढ़ लेते हैं, टेंस में कभी समस्या नहीं आएगी, कभी नहीं समस्या आएगी। बेसिक प्लस स्पोकेन इंग्लिश एक फ्री कोर्स है, इसकी ई बुक भी अवेलेबल है। ये भी अगर आप फ्री में स्पोकेन इंग्लिश कोर्स सीखना चाहते हैं तो जरूर से इस कोर्स को करें। साथ ही मिनी स्पोकेन इंग्लिश कोर्स और इसकी ई बुक के लिए भी आपको क्या करना होगा, ये तीनों की तीनों ई बुक्स जो हैं आपको अवेलेबल हो जाएंगी। डब्ल्यू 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 डॉट ये जो नीचे लिंक लिखा हुआ है इसको अपने मोबाइल ब्राउजर में टाइप करेंगे, आप एक ऐसे पेज पर पहुंचेंगे जहां पर ये तीनों ई बुक्स आपका इंतजार कर रही हैं। तो इस क्लास को देखने के बाद जरूर से वहां जाए और इन तीनों से मुलाकात कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्लास को आगे बढ़ाते हैं, अगले टाइप का वाक्य देखते हैं। मैं खेलने जा रहा हूं, मैं खेलने जा रहा हूं, अगला टाइप का वाक्य है, मैं खेलने जा रहा हूं। I am going to play, I am going to play. मैं खेलने जा रहा हूं, इसको फ्यूचर में कहते तो मैं खेलने जा रहा हूंगा, मैं खेलने जा रहा हूंगा, यही बोलेंगे। अच्छा, I am going to play future में करेंगे I will be going to play, एम गोइंग टू बन गया will be going to. I will be going to play, मैं खेलने जा रहा हूं, I am going to play, मैं खेलने जा रहा हूंगा, I will be going to play. Structure देख लीजिए, I am going to V one plus other words, I will be going to V one plus other words. Simple, बिल्कुल सिंपल। I am going to बदल करके हो गया will be going to. चलिए बढ़ते हैं आगे। वह खाने वाला है, he is going to eat, he is going to. बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है क्योंकि हमें ही she it name के साथ इज का इस्तेमाल होता है तो is going to लग गया यहाँ पर, बाकी सब सेम है। वह खाने वाला है, he is going to eat, इसका फ्यूचर करेंगे, वह खाने जा रहा होगा, he will be going to eat, he will be going to eat. बस एक शब्द की हेरा फेरी एंड आपका काम बन गया। ही शी इट और किसी भी नाम के साथ is going to V one plus other words, ये फ्यूचर में करेंगे, बदलेगा तो is going to बदल करके will be going to हो जाएगा, तो he she it name will be going to plus V one plus other words. Correct, आ गया समझ में? अगले टाइप का वाक्य लेते हैं, वे भागने वाले हैं, they are about to run. वे भागने वाले हैं, they are, they are going to run, है ना, भागने वाले हैं, ठीक है, they are going to run, ये हो जाएगा। अच्छा, वे भागने वाले होंगे, वे भागने वाले होंगे, they will be going to run, they will be going, are going to क्या बन गया, will be going to बन गया। जैसे you we they are going to V one plus other words, क्या हो जाएगा स्ट्रक्चर बताइए, जल्दी बताइए। आर गोइंग टू क्या बन जाएगा, will be going to plus V one plus other words. Correct, आ गया समझ में? चलिए बढ़ते हैं आगे, अगले टाइप का वाक्य लेते हैं। मैं जाता हूं, आई गो। बहुत ही सिंपल सा वाक्य है, मैं जाता हूं, आई गो। मैं जाता हूं का फ्यूचर, मैं जाऊंगा, मैं जाऊंगा, I will go. क्या हो जाएगा, I will go. एक नए शब्द की एंट्री हुई विल की। स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, I you we they plus V one present वाले वाक्य का, I you we they will plus V one ये फ्यूचर वाले वाक्य का। वह जाता है, ही गोज। अगला वाक्य, वह जाता है, ही गोज। इसका फ्यूचर क्या होगा, वह जाएगा। क्या हो जाएगा, वह जाएगा, ये फ्यूचर होगा ना इसका। तो कैसे करेंगे, वह जाता है, ही गोज, वह जाएगा, एक नए शब्द की एंट्री, ही विल गो। क्या हो जाएगा, he will go. He she it name V one plus S या ई एस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका ध्यान रखा करिए, है ना। ही she it name के साथ आप जो भी, अ, वर्ब फॉर्म का यूज करते हैं उसके साथ या तो एस का इस्तेमाल होता है या तो ई एस का इस्तेमाल होता है, ठीक है, ये करना पड़ेगा आपको। लेकिन फ्यूचर की अगर हम बात करें, वह जाएगा, ही विल गो, वह जाएगा, ही विल गो। यहां पर आपको ही she it name के साथ जो है आपको ये एस या ई एस लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट। अच्छा, मैं जा रहा हूं, I am going, मैं जा रहा हूं, I am going, ये इस्तेमाल होगा, ठीक है। इसका फ्यूचर क्या होगा? मैं जा रहा हूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं जा रहा हूंगा। I am going, I will be going, I am going, I will be going. क्या हो जाएगा structure? I you we they am plus V four present में, I you we they will be plus V four future में, राइट। वह जा रहा है, अगला वाक्य है हमारा ही इज गोइंग। क्या हो जाएगा? वह जा रहा है, ही इज गोइंग। फ्यूचर क्या होगा इस वाक्य का, जरा बताइए मुझे। वह जा रहा होगा, वह जा रहा है, वह जा रहा होगा, ये क्या हो गया? इसका फ्यूचर हो गया। तो ही इज गोइंग क्या हो जाएगा? ही will be going हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ही will be going हो जाएगा, राइट। बढ़ते हैं आगे, स्ट्रक्चर समझ लेते हैं। He she it name is plus V four, he she it name future में बदलेंगे, will be plus V four का इस्तेमाल कर लेंगे, राइट। चलिए बढ़े आगे। मैं जा चुका हूं, अगले टाइप का वाक्य है हमारे सामने। मैं जा चुका हूं, आई हैव गॉन। मैं जा चुका हूं, आई हैव गॉन। मैं जा चुका हूंगा, फ्यूचर का वाक्य, correct. I will have gone, तो हैव के पहले विल लग गया, आई will have gone ये हो गया। Structure I you we they have plus V three, I you we they will have plus V three, जब ये फ्यूचर में कन्वर्ट हुआ तो। वह जा चुका है, ही हैज गॉन। अगला टाइप वाक्य का है ना, जहां पे सब्जेक्ट अलग है। ही हैज गॉन, वह जा चुका है, ही हैज गॉन। इसका फ्यूचर करेंगे तो क्या होगा? वह जा चुका होगा। क्या होगा? वह जा चुका होगा, राइट। चलिए, तो क्या फ्यूचर क्या हो जाएगा? वह, वह जा चुका है, he has gone, he will have gone. Has के जगह पर मैंने आपको क्या बताया था, फ्यूचर में जब भी इस्तेमाल होगा तो will have का इस्तेमाल ही होगा, है ना। वह जा चुका होगा, he will have gone. Structure समझ लेते हैं। He she it name has plus V three, he she it name will have plus V three. क्या बदला? हैज के जगह पर will have लग गया। ओके, मुझे खाना है, आई हैव टू ईट। अगला हमारा टाइप वाक्य का, मुझे खाना है, आई हैव टू ईट। इसका फ्यूचर क्या होगा? मुझे खाना पड़ेगा, मुझे खाना पड़ेगा, I will have to eat. Have to के पहले विल लग गया और विल लगने से ये पूरा वाक्य फ्यूचर में बदल गया। स्ट्रक्चर समझ लेते हैं। I you we they have to V one plus other words. I you we they have, I you we they will have to V one plus other words. बस विल के ऐड होने से, हैव टू के पहले विल के ऐड होने से ये पूरा वाक्य जो है वो फ्यूचर में कन्वर्ट हो गया। उसे खाना है, ही हैज टू ईट।
उसे खाना है, ही हैज टू ईट। इसका फ्यूचर करिए, उसे खाना पड़ेगा, उसे खाना पड़ेगा, he will have to eat. Has to भी जो है ना वो will have to में ही कन्वर्ट होता है फ्यूचर की जब भी बात करें, ठीक। Has to will has to में कन्वर्ट नहीं होता है, ये गलत है, will have to में ही कन्वर्ट होता है। ओके, तो he will have to eat, उसे खाना पड़ेगा, he will have to eat. Structure समझ लें, he she it name has to V one plus other words. Future करेंगे तो he she it name will have to V one plus other words, right. आ गया समझ में कि किसी भी प्रेजेंट वाले वाक्य को फ्यूचर में कैसे बदलेंगे। तो चलिए, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने ये सारी चीजें सीख ली। क्या सीख ली हमने? हमने सीख लिया किसी भी, किसी भी प्रेजेंट वाले वाक्य को फ्यूचर में कैसे बदलें। तो क्लास कैसी लगी ये कमेंट करके मुझे कौन बताएगा? आप बताएंगे। जल्दी से मुझे बताइए कि क्लास आपको कैसी लगी। क्लास बढ़िया लगी है तो लाइक करिए, आप शेयर करिए क्लास को। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो BE BANKER spoken english class को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, मुझे कमेंट में ये भी बताइएगा कि क्योंकि मैंने आपको प्रेजेंट से पास्ट बदले करा दिया, प्रेजेंट से फ्यूचर बदले करा दिया, अब पास्ट से फ्यूचर कैसे बदले, ये वाली क्लास चाहिए क्या? ये मुझे कमेंट करके बताना जल्दी, ठीक है। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। इसके साथ ही टेंसेस की ई बुक जो है वो आ चुकी है, अगर आपको नहीं मिली है अभी तक तो आप व्हाट्सएप नहीं तो टेलीग्राम पर मैसेज करके ये वाला नंबर पहले सेव कर लीजिए। व्हाट्सएप नहीं तो टेलीग्राम पर मैसेज करके इस ई बुक को आप कैसे ले सकते हैं इस बारे में पूछ सकते हैं। बेसिक प्लस स्पोकेन इंग्लिश की कोर्स फ्री कोर्स है स्पोकेन इंग्लिश की, लेकिन इसकी ई बुक अलग से अवेलेबल है, ठीक है। ये आप कैसे ले सकते हैं, ये कोर्स आप कैसे कर सकते हैं, ये आप ज़रूर पता कर लीजिएगा। मिनी स्पोकेन इंग्लिश कोर्स इसकी ई बुक के लिए भी टेलीग्राम नहीं तो व्हाट्सएप पर पता कर लीजिएगा कि आप इसको कैसे ले सकते हैं। इसके अलावा तीनों ई बुक्स अगर आपको एक साथ लेनी है तो आप जो है डब्ल्यू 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 डॉट ये जो नीचे लिखा हुआ है इसको जो है अपने मोबाइल ब्राउज़र पर टाइप करें और आप सीधे एक ऐसे पेज पर पहुंचेंगे जहाँ से आप ये तीनों ई बुक्स अपने लिए ले सकते हैं आराम से। इसके साथ ही अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप हमारे में ज्वाइन करना चाहते हैं जहां पर रोज़ की क्लासेस आपको मिलती हैं, आपको दिन में टास्क दिए जाते हैं, तो ये ग्रुप आप ज़रूर ज्वाइन करें। इस नंबर को सेव करके ना रोज़ स्टेटस चेक कर लिया करना, ठीक है। स्टेटस चेक कर लेंगे, वहाँ पे व्हाट्सएप का ज्वाइनिंग लिंक मिल जाएगा आपको, नहीं मिलता है तो मैसेज करके मंगवा लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको हमारी ई बुक से संबंधित, हमारे पेड कोर्स से संबंधित, हमारी फ्री कोर्सेज से संबंधित सारी जानकारी वहां पर भी अवेलेबल है। दो बातों का ख्याल रखेंगे। सबसे पहली चीज, टेलीग्राम पर जो चैनल है वो BE BANKER एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से है और उसमें अट्ठारह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, तो आप वही उसी चैनल को ज्वाइन करेंगे। मेरे नाम वाला कि Priti mam का चैनल, Priti mam के नोट्स, पीडीएफ, ये चैनल्स आपको नहीं मिलने चाहिए। अगर मिलते हैं तो सबसे पहले आप मुझे बताएंगे कि मैम आपके नाम पे कोई चैनल जो है टेलीग्राम पर चला रहा है या चला रही है, तो आप सावधान रहेंगे और मुझे बताएंगे, ठीक है। चलिए, आप इन दोनों जगहों पर यानी कि व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर हमारी पेड कोर्सेज की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि प्रीमियम स्पोकेन इंग्लिश का कोर्स है, बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स है। दोनों ही कोर्सेज की जो बैचेस है वो कमिंग डेज में शुरू करने वाली हूँ। तो अगर आप करना चाहते हैं कोर्सेज को तो एक बार बात कर लीजिएगा व्हाट्सएप नहीं तो टेलीग्राम पर कि कैसे कर सकते हैं, है ना। वहाँ पर हमारे प्रतिनिधि जो भी हैं वो आपको रिप्लाई कर देंगे इसके रिगार्डिंग। तो चलिए भाई, आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then, thank you so much for watching. Stay tuned to BE BANKER spoken English.